Hello guys, my name is Vikas और आज के इस वीडियो सेशन में हम देखने वाले हैं vedic mathematics में एडिशन को शॉर्ट में कैसे किया जाए। एक बहुत ही इफेक्टिव ट्रिक है जो मैं आपको यहाँ पर एक्सप्लेन करूंगा। ये जो ट्रिक है आपकी दोनों के साथ काम करती है, चाहे नंबर आपका इंटीजर हो या फिर नंबर आपका डेसिमल दिया हो। अब इसके क्वेश्चंस कैसे होते हैं उनको आप यहाँ पर थोड़ा सा ध्यान से समझिएगा। तो सबसे पहले हम लोग बात करते हैं कॉमन इंटीजर नंबर की, इसको कैसे हम सॉल्व करेंगे। कॉमन इंटीजर जो नंबर है वो एडिशन फॉर्मेट में आपको कैसे दिया होगा वो चीज़ मैं आपको एक बार यहाँ पर समझा दे रहा हूँ। अब जैसे ये देखिएगा, यहाँ पर फोर जो है वो कॉमन है, हर जगह पर फोर यूज हो रहा है, that is why हमने इसको कॉमन बोला। अब यहाँ पर इंटीजर्स दिए गए हैं तो ये इंटीजर है। अब इसको लीनियर एक ही बार में कैसे सॉल्व करना है, ये देखो फोर कितने टाइम्स आया हुआ है, तो थ्री टाइम्स आया हुआ है। ये जो फोर है यहाँ पर कितने टाइम्स है, टू टाइम्स है। ये फोर कितने टाइम्स है, वन टाइम्स है। एक चीज़ का आप यहाँ पर ध्यान रखना कि जब कभी भी इस तरीके के क्वेश्चंस को आप सॉल्व करोगे तो जो एग्जामिनर है ना वो आपको एग्जाम में जो भी क्वेश्चन देगा वो इसी सिमेट्रिक फॉर्मेट में देगा। अब किसी के माइंड में सवाल आएगा कि सर अगर सपोज करिए कि ये जो फोर फोर है ना, जैसे यहाँ पर तो थ्री टाइम्स दे रखा है और यहाँ पर केवल वन टाइम दे रखा है, तब क्या ये वाली ट्रिक यहाँ पर काम करेगी क्या? एग्जामिनर जब कभी भी क्वेश्चन देगा तो वो आपको इसी तरीके से देगा, ठीक है। इस फॉर्मेट में जम्बल्ड कभी भी क्वेश्चन नहीं आता है, ठीक है। अब ये देखिएगा कैसे इसको सॉल्व करेंगे। फोर थ्री टाइम्स है तो आप कर दो फोर इंटू थ्री, ये फोर टू टाइम्स है तो फोर इंटू टू कर दो, फोर वन टाइम्स है तो फोर इंटू वन। अब इसको जब कभी भी सॉल्व करोगे तो लेफ्ट टू राइट आप इसको रीड करना स्टार्ट करोगे। सबसे पहले ये वाली चीज लिखी जाएगी, फोर थ्री ज़ा कितना होता है ट्वेल्व, तो ट्वेल्व का टू वन आपका कैरी हो गया। फोर टू ज़ा एट, एट प्लस वन that is nine, four one जा फोर, फोर और वन कितना, सॉरी फोर वन जा फोर डायरेक्टली यहाँ पर आ जाएगा, ठीक है, कुछ भी कैरी यहाँ पर नहीं बचा था। अब एक और प्रॉब्लम यहाँ पर करते हैं, थोड़ा सा इसको ध्यान समझो। देखो यहाँ पर फोर कितने टाइम्स दिया है, फोर टाइम्स, यहाँ पर थ्री टाइम्स, यहाँ पर टू टाइम्स, यहाँ पर वन टाइम्स, तो ये कितना आ जाएगा, फोर फोर टाइम्स है तो फोर इंटू फोर कर दिया, फोर यहाँ पर थ्री टाइम्स है तो फोर इंटू थ्री कर दिया, ये फोर टू टाइम्स है तो फोर इंटू टू। काफी मजा आएगा अभी आपको इस प्रॉब्लम को समझने में। सॉल्व करने का तरीका भाई है कि लेफ्ट से राइट की ओर आप इस प्रॉब्लम को सॉल्व करोगे, ठीक है। फोर फोर जा सिक्सटीन, सिक्सटीन का सिक्स वन कैरी, फोर थ्री जा ट्वेल्व, ट्वेल्व प्लस वन थर्टीन, थर्टीन का थ्री वन कैरी, फोर टू जा एट, एट प्लस वन नाइन और फोर वन जा फोर, तो ये कितना आ गया फोर नाइन थ्री सिक्स। अब आप अपने तरीके से करोगे यार, पहले लिखोगे फोर फोर फोर, चार बार लिख दिए, फिर इसको तीन बार लिखोगे, फिर आप इसको दो बार लिखोगे, फिर एक बार लिखोगे। आप इसको सॉल्व करोगे ना, तो आंसर आपका सेम आएगा, लेकिन इस प्रोसेस में थोड़ा सा टाइम लगेगा। लेकिन अगर एग्जामिनर ने एक क्वेश्चन दे दिया तो आप ज़्यादा से ज़्यादा इसको 10 से 12 सेकंड में सॉल्व कर सकते हैं। अभी हम इतने क्वेश्चंस की प्रैक्टिस करेंगे ना कि आपको ये लॉजिक समझ में आ जाएगा, ठीक है। अब जैसे ये वाला क्वेश्चन यहाँ पर दिया है सेवन सेवन है। अब एक चीज़ का थोड़ा सा ध्यान रखना, देखो यहाँ पर जो सेवन है वो फोर टाइम्स आ रहा है तो सेवन की फोर से मल्टीप्लाई हो जाएगी। यहाँ पर सेवन टू टाइम्स आ रहा है तो सेवन की टू से हो जाएगी। यहाँ पर सेवन थ्री टाइम्स आ रहा है, यहाँ पर सेवन वन टाइम्स आ रहा है। इस क्वेश्चन में मैंने थोड़ा सा चेंज पता है क्या किया है, मैंने केवल केवल नंबर्स को इधर उधर कर दिया है। अब देखो ये फोर टाइम्स आ रहा है, थ्री टाइम्स यहाँ पर आ रहा है, टू टाइम्स यहाँ पर आ रहा है, वन टाइम्स यहाँ पर आ रहा है। ऑर्डर आपको वही रखना है, पहले फोर वाले को सॉल्व करोगे, फिर थ्री को, फिर टू को, फिर वन को, यही स्ट्रेटजी आपकी करनी। तो पहले सेवन फोर जा ट्वेंटी एट होता है तो एट यहाँ पर आ जाएगा, टू कैरी हो जाएगा। अब फोर के बाद थ्री वाले को सॉल्व करोगे तो सेवन थ्री जा twenty one, twenty one plus two कितना आ जाएगा ट्वेंटी थ्री, ट्वेंटी थ्री का थ्री ये हो गया टू कैरी। फिर सेवन टू जा fourteen, fourteen plus two sixteen, sixteen का सिक्स वन कैरी। फिर कितना हो जाएगा सेवन वन जा सेवन, सेवन प्लस वन एट, तो ये कितना आ गया एट सिक्स थ्री एट। ये वाली प्रॉब्लम इस फॉर्मेट में आपकी आ जाएगी। जब कभी भी ऐसा क्वेश्चन एग्जामिनर दे दे तो ध्यान रखना है हमें सॉल्व करना वही है, seven into four, seven into three, seven into two वाला, सेवन इंटू वन वाला। ये हमारी हायरार्की फॉलो होनी चाहिए थी, वन टू थ्री फोर। यहाँ पर पहली डिजिट सिंगल होगी, फिर टू वाली डिजिट, फिर थ्री वाली, फिर आपकी फोर वाली। I hope ये वाली चीज आपको समझ में आ गई होगी, ठीक है। अब यहाँ पर जैसे ये पहला क्वेश्चन मैंने दिया है, अपने आप से आपको सॉल्व करना है। आप देखो यहाँ पर one two three four five, ये कितने बार दिया है फाइव टाइम्स, ये कितने बार है फोर टाइम्स, ये कितने बार है थ्री टाइम्स, ये कितने बार है टू टाइम्स, ये कितने बार है वन टाइम्स। कर दोगे सॉल्व यार देखते देखते। मैं एक बार बता देता हूँ, नाइन फाइव ज़ा फोर्टी फाइव, तो फोर्टी फाइव का फाइव हो गया, फोर कैरी। नाइन फोर ज़ा thirty six, thirty six plus four forty, तो जीरो फोर कैरी हो गया। नाइन थ्री ज़ा twenty seven, twenty seven plus four thirty one, thirty one का वन हो गया, थ्री कैरी हो गया। नाइन टू ज़ा एटीन, एटीन प्लस थ्री twenty one, twenty one का वन हो गया, टू कैरी हो गया, ठीक है। नाइन वन ज़ा नाइन और नाइन और टू इलेवन, ठीक है, तो ये आपका इलेवन हो जाएगा। जब कभी भी ऐसे क्वेश्चंस आ जाएंगे तो आपको यही अप्रोच लगानी है, कैलकुलेटर से भी कर लोगे तब भी आपका सॉल्यूशन यही आएगा। अब एक बार इस क्वेश्चन को जब आप सॉल्व करोगे तो आप देखोगे कि ये फोर टाइम्स है, ये थ्री टाइम्स है, ये टू टाइम्स है, इसमें वन टाइम तो दिया ही नहीं है। तो क्या इसमें ये वाली अप्रोच लगेगी? सेम अप्रोच नहीं लगाओगे। इसको करने का तरीका आपका वही होगा, ये फोर टाइम्स, ये थ्री टाइम्स और ये आपका इतने टाइम्स, ठीक है। तो इस तरीके से हम इस क्वेश्चन को गाइस सॉल्व करेंगे। यहाँ पर ट्रिक अप्लाई हो पाएगी क्या? देखो ये फोर टाइम्स है, ये थ्री टाइम्स है, ये टू टाइम्स है, ये वन टाइम्स है, बिल्कुल हो जाएगी, अभी तो हमने किया ही था।
अब दूसरी चीज पर आ जाते हैं, जब कभी भी आपको कॉमन डेसिमल मिल जाए, देखो यहाँ पर सारे नंबर कॉमन कॉमन मिल रहे हैं। जब कभी भी आप सिंप्लीफिकेशन या फास्ट मैथमेटिक्स सॉल्व करोगे तो ऐसे क्वेश्चंस आपको मिलते ही मिलते हैं। अब अगर मैं कॉमन डेसिमल की बात करूं तो मुझे ये डेसिमल वाले नंबर आ जाएंगे। अब आप कहोगे कि सर इसको सॉल्व करने का हमारा तरीका क्या हो सकता है, तो इसको सॉल्व करने का तरीका हमारा थोड़ा सा अलग है। अभी हमने देखा कि जब कभी भी ये वाली प्रॉब्लम्स आ रही थी तो इसमें जब हम लेफ्ट टू राइट की ओर हम लोग क्वेश्चन को सॉल्व कर रहे थे, यहां पर इसका जस्ट अपोजिट होता है। इसमें क्या सॉल्व करोगे आप, राइट टू लेफ्ट की ओर, ठीक है, राइट से लेफ्ट साइड हम लोग मूव करेंगे। देखो ये फाइव थ्री टाइम्स है, ये फाइव कितने टाइम्स है, टू टाइम्स है, ये फाइव वन टाइम्स है। तो इसको सॉल्व कैसे करेंगे, इसको सॉल्व करने का तरीका आपका है यही हो जाएगा ना, five into one, five into two, five into three. Logic same है हर जगह पर, लेकिन पहले राइट वाली वैल्यू तो फाइव बन जा फाइव, फाइव टू जा टेन, टेन का जीरो वन कैरी, फाइव थ्री जा फिफ्टीन, फिफ्टीन प्लस वन सिक्सटीन। आप कहोगे सब कुछ डेसिमल है, आंसर हमारा क्या इंटीजर में का नहीं। देखो हाईएस्ट नंबर यहाँ पर देखोगे तो इसमें तीन डेसिमल है, वन टू थ्री, तो थ्री प्लेसेस पर लगा दो, वन टू थ्री, तो कितना आ गया वन पॉइंट सिक्स जीरो फाइव। थोड़ा सा एफर्ट्स लगाने पड़ेंगे इस क्वेश्चन को सॉल्व करने में, लेकिन मेरा आपसे प्रॉमिस है मैं आपको हर एक क्वेश्चन बहुत तरीके से कराऊंगा। अब आप ध्यान से यहाँ पर देखो, ये जो है फोर टाइम्स दिया है, यहाँ पर थ्री टाइम्स दिया है, यहाँ पर टू टाइम्स दिया है और यहाँ पर आपका वन टाइम दिया गया है, ठीक है। तो जब कभी भी हम क्वेश्चन को सॉल्व करेंगे तो हमें ये ध्यान रखना है कि फाइव इंटू फोर को हम एक बार देखेंगे, फिर हम फाइव इंटू थ्री को देखेंगे, फिर फाइव इंटू टू को देखेंगे, फिर हम यहाँ पर फाइव इंटू वन को देखेंगे, ठीक है। अब आप ये देखो फाइव बन जा फाइव, वही राइट से आप लेफ्ट की ओर यहाँ पर मूव करोगे, ठीक है। तो फाइव बन जा फाइव, फाइव टू जा टेन, जीरो वन, फाइव थ्री जा फिफ्टीन प्लस वन सिक्सटीन, सिक्स वन, और फाइव फोर जा ट्वेंटी प्लस वन ट्वेंटी वन, ठीक है। अब आप यहाँ पर ध्यान से देखना, one two three four, four places से डेसिमल है तो वन टू थ्री फोर, तो कितना आ गया two point one six zero five. ये आपका यहाँ पर आंसर निकल कर आ जाएगा। मुझे नहीं लग रहा है कि यहाँ पर किसी सज्जन को कोई प्रॉब्लम आ रही होगी, क्योंकि कंसेप्ट बहुत ही सिंपल है। चलो एक बार इसको भी हम ध्यान से यहाँ पर कर लेते हैं। इस, इसमें कितना दिया है फाइव, अरे वाह इसमें फाइव दिया है, ठीक है। यहाँ पर कितना है फोर, यहाँ पर है थ्री, यहाँ पर है टू, यहाँ पर है वन। लेकिन जब कभी भी सॉल्व करेंगे तो वही तो देखेंगे, थ्री इंटू फाइव यहाँ पर, थ्री इंटू फोर यहाँ पर, थ्री इंटू थ्री यहाँ पर, फिर थ्री इंटू टू, फिर थ्री इंटू वन, तभी आप यहाँ पर राइट टू लेफ्ट आप अप्लाई यहाँ पर करोगे, ठीक है। कोई डाउट तो यहाँ पर नहीं होना चाहिए। अब थ्री वन जा थ्री, थ्री टू जा सिक्स, थ्री थ्री जा नाइन, थ्री फोर जा ट्वेल्व, वन कैरी, थ्री फाइव जा फिफ्टीन, फिफ्टीन प्लस वन सिक्सटीन।
अब हाईएस्ट क्या है, one two three four five, five decimal, तो one two three four five, तो ये कितना हो जाएगा one point six two nine six three. ये आपका सही जवाब यहाँ पर आ जाएगा इस क्वेश्चन को सॉल्व करने की। यही जो ट्रिक है वो आपको अप्लाई करनी है। अब एक बार इसको देखो, कर कर सॉल्व करो। ये कितने बार है, फोर टाइम्स है, ये थ्री है, ये टू है और ये बना, बहुत आराम से हो जाएगा। वही तरीका है, one two three four, eight into four यहाँ पर होगा, एट इंटू थ्री यहाँ पर, एट इंटू टू यहाँ पर, एट इंटू वन यहाँ पर, ठीक है। अब हम क्या करेंगे, वही राइट से लेकर लेफ्ट की ओर हम लोग नंबर को करेंगे। एट वन जा एट, एट टू जा sixteen, six one carry, eight three जा twenty four, twenty four plus one twenty five, five here, two carry, eight four जा thirty two, thirty two plus two that is thirty four, ठीक है। और वही फोर हाईएस्ट है, वन टू थ्री फोर, तो कितना आ जाएगा three point four five six eight आपका राइट आंसर हो जाएगा, ठीक है। एक बार इस क्वेश्चन को देखो, इसमें क्या दिया है, फोर दिया है, इसमें कितना दिया हुआ है, टू है, इसमें वन है। तो क्या ये वाला फंडा आप अप्लाई करोगे, यहाँ पर नहीं करोगे, ठीक है। यहाँ पर सीधे सीधे सेवन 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 लिखा, दो बार सेवन लिखा, एक बार सेवन लिखा, ठीक है, इसको आप डन कर दो, ठीक है, क्योंकि सही हायरार्की हमारी यही होती है फोर थ्री टू वन। ऐसा नहीं कि फोर टू और वन दे दिया है तो आप इसको सेम मेथड से सॉल्व करोगे, आपका आंसर नहीं आएगा। बट एग्जामिनर में ऐसे क्वेश्चंस आपको नहीं आएंगे। अगर ऐसे आने होंगे ना तो जो आपका ट्रेडिशनल मेथड होता है ना, वही लोग यहाँ पर अप्लाई करके क्वेश्चंस को सॉल्व करेंगे। तो मुझे लग रहा है कि ये चीज़ अब आपको समझ में आ गई होगी। आप मैक्सिमम टाइम इसके थोड़े से छोटे नोट्स बना लो और इनकी प्रैक्टिस कर लो। इन क्वेश्चंस को एग्जाम से पहले गो थ्रू कर लिया करो। अलग अलग एग्जाम्स में, चाहे वो ओलंपियाड का एग्जाम हो, कहीं पर भी हो, ऐसे क्वेश्चंस गायब आ जाते हैं, bank, SSC, railway, everywhere. But बंदे को जब एक क्वेश्चन मिलता है ना तो वो वही मेथड अप्लाई करता है। वो क्या करेगा, सेवन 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 लिखेगा, फिर इसके नीचे चार बार लिखेगा। जितने बार तो ये क्वेश्चन लिखेगा ना, इतनी देर में तो गाइस आप आंसर निकाल दोगे, ठीक है, सच बता रहा हूँ। तो ये ट्रिक काफ़ी इंपॉर्टेंट है और एग्जामिनेशन पर्सपेक्टिव से आपको काफ़ी कुछ यहाँ पर सीखने को मिलेगा, ठीक है। आगे की वीडियोस भी देखिएगा और अपने फ्रेंड्स को जरूर बोलिएगा कि एक बार current affairs funda के मोबाइल एप्लीकेशन को डाउनलोड कर लें, यहाँ पर काफ़ी इफेक्टिव कोर्सेज अवेलेबल हैं। Thank you so much, have a good day to all of you once again, we will meet very soon.